दोस्तो अभी तक क्या था कि अगर आपको चीए कम प्राइस पे वाटर ड्रॉप नौज तो आपके पास बस रियल्मी की ओप्शन होती थी चाहे आप देखलो रियल्मी यूवन या आप देखलो रियल्मी टू प्रो इन दोनों स्मार्टफोन के इलावा इंडिया में और कोई भी स्मार्टफोन नहीं है मिड्रेंस सेग्मेंट में वाटर ड्रॉप नौज के साथ लेगिन अब एक और smartphone market में आ चुका है जिसका नाम है Honor 10 Lite इस phone में भी आपको मिलती है Waterdrop Notch और इसका price रखा है Honor ने 13999 4GB 64GB के लिए और अगर आपको चाहिए 6GB RAM तो आपको pay करने होंगे 17999 इसमें आपको storage मिलेगी 64GB की ही तो storage यहां दोनों में ही same है बस यहां RAM का फरक है इन दोनों device में अभी इस phone की कुछ ऐसी बाते हैं जो कि मुझे जबर्दस लगी है लेकिन साथ में कुछ कम्याविया चोड़ दी है Honor ने क्या मुझे इसमें कमी लगी और क्या इसकी अच्छी बाते हैं सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में आपके लिए आज का question है Honor के smartphone की सबसे खास बात आपको क्या लगती है और क्या आपको कमी लगती है Honor के smartphone में हैश्टेग इसमोकन लगाकर comments में बताना मुझे चलिए अब हम बात करते है Honor 10 Lite के बारे में दोस्तो जब Honor 9 Lite इंडिया में आया था तब उस टाइम पे उस price पे वो best smartphone था उससे better build quality आपको 11,000 की range में और कोई नहीं दे रहा था जो आपको दीती Honor ने साथ में आपको दिया थे Honor ने quad camera जो इस device में अब ये जो smartphone आया है Honor 10 Lite ये कही ना कही उससे बहुत ही बड़ा अपग्रेट है Honor 9 Lite के comparison में लेकिन कही ना कही थोड़ा बद उससे कम भी है किसी किसी एरिया में अगर हम performance की बात करते हैं तो आपको मिलता है Honor 10 Lite में Kirin का 710 जो की बहुत ही better है Kirin 659 के comparison में तो performance को लेकर आपको इस device से कोई भी शिकायत नहीं होगी लेकिन अगर हम build quality की बात करते हैं तो build quality के मामले में करीना कही better था Honor 9 Lite वो आता था glass build के साथ लेकिन ये phone आपको मिलता है polycarbonate के साथ और back side पे आपको दी गई है glass finishing मतलब आपको actual glass नहीं मिलता back side पे इस बात का आपको ध्यान रखना है हालागी design का फिच्छ है कोई भी दिक्कत नहीं है glass finishing आपको मिलती है अगर अब अच्छी बात के हम बात करते हैं तो यहां आपको मिलता है 6.21 इंच का water drop display FHD plus resolution के साथ इसके design में मुझे एक बहुत ही खास बात लगी है आपने देखा होगा जो भी आपको water drop display वाले smartphone मिलते हैं उनमें आपको notification light नहीं दी जाती करिन लग है उसको device से गायव कर दिया जाता है लेकिन यहां ऐसा कुछ नहीं है आपको यहां नीचे के साथ दे गई है notification LED light जो कि मैं होंगा जबरदस्त है notification light होना बहुत ही ज़रूरी है एक smartphone में आप भी आगरी करते हैं मेरी बात से तो like करके बताना मुझे 15,000 likes का हम target रखते हैं अब अब इसके camera के बारे में बात करते हैं दोस्तों अबसे बहले क्या था कि camera कितना है वो तो मैंने आपको बताया था लेकिन sensor कौन सा है वो आपको नहीं पता था जो कि अब पता लग चुका है यहां आपको मिलता है front camera 24 megapixel का और sensor यूज किया गया है उसमें भी यही sensor यूज किया गया है अब उसका front camera कितना अच्छा है यह आप सब जानते हैं Realme U1 और Redmi Note 6 Pro के इलावा यह best smartphone रहेगा front camera के लिए 14 जाकी range में अगर हम rear camera की बात करते हैं तो यहां आपको मिलता है 13 plus 2 megapixel का sensor F 1.8 aperture के साथ और जो AI की capability है वो बहुत सारी आपको मिलती है इसके camera में इसके camera में आपको super night mode मी मिलता है तो low light में यह अच्छा perform करने की उमीद है बग एक्च्छल में कैसा perform करेगा वो मैं आपको बताऊंगा phone हाथ में आने के बाद इसके लगवाग खास बात है इस phone में आपको मिलेगा out of the box Android Pie तो ये भी मैं कहूंगा एक बहुत अच्छी बात है आपको Android Pie के लिए wait नहीं करना पड़ेगा बैटरी के अगर हम बात करते हैं तो यहाँ आपको battery मिलती है 3400 mAh की जोगी मैं कहूंगा competition को देखते हो यह बहुत कम है और अलगर मैं बात करता हूं तो smartphone ये काफी अच्छा है बस मुझे इसमें 3 कम्या लगी है एक तो दिक्कत है इसका hybrid SIM slot यहां आप dual SIM के साथ HD card नहीं लगा सकते जबकि इसमें आपको triple slot मिलना चाहिए था इसके बाद मुझे कम्या लगी है इसमें ग्लास बिल आपको इसमें नहीं मिलती है आपको इसमें मिलता है polycarbonate और तीसरी कम्या आपको इस phone में 4K video capture करने का option नहीं मिलता उन्हें आई आई आपको इसमें मिलता है EIS का option जो कि अगर होता तो काफी अच्छा रहता अब इसके लिए आपको pay करने होंगे 14,000 4GB, 64GB के लिए अगर आप लेते हो owneratex तो उसके लिए आपको pay करने है 15,000 अब आपकी mind में एक question आएगा हम इस phone की जवापे owneratex क्यों नहीं लेंगे जो हमको मिलता है 15,000 में आपको question ये बिल्कुल सही है आपको 1000 और भरके मिल जाएगा glass build वाला smartphone लेकिन उसका जो front camera है वो उतना अच्छा नहीं है जितना कि आपको मिलता है owner 10 light का इस बात का भी आपको ध्यान लगना है performance आपको दोनों में ही काफी अच्छी मिलेगी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो front camera है वो जादा अच्छा है owner 10 light का owner attack के comparison में तो अगर आपको कोई selfie centric smartphone चाहिए तो आपके लिए best option रहेगा owner 10 light हालागी Redmi Note 6 Pro और Realme U1 भी है selfie centric smartphone लेकिन जो performance है वो आपको better मिलती है owner 10 light में Redmi Note 6 Pro के comparison में और जो Realme U1 है उसका interface बहुत ही पीछे है EMUI के comparison में तो ऐसे में मैं आपको यही कहूँगा अगर आपको चाहिए water drop display selfie centric smartphone जबरदस performance तो आपके लिए best option है owner 10 light लेकिन अगर selfies ही आपको दिक्कत नहीं है थोड़ी बहुत उपर नीचे चल जाएगी तो मैं आपको recommend करूँगा owner 8 tax owner 10 light के comparison में मुझे उमीद है कि आप मेरी इस बात से agree करेंगे आप बताओ मुझे comments में आप 14,000 की range में कौन सा phone लेना पसंद करोगे Realme U1 Redmi Note 6 Pro owner 10 light या फिर owner 8 tax मुझे उमीद है कि आपको कुछ help मिलियोगे इस वीडियो से अगर आपको help मिलियो तो वीडियो को like और शेकर न मत मूलेगा मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में thanks for watching this video